नमस्कार साथियों, आप सभी का एक बार फिर से बहुत बहुत स्वागत है। एक बहुत ही महत्वपूर्ण सेशन के साथ आपके सामने उपस्थित हैं। मामला है कि अभी तक रूस और यूक्रेन का जो विवाद है वो सुलझा नहीं था और इजराइल जो कि भारत का एक बेहतरीन मित्र राष्ट्र है वो जो है हमास नाम के एक आतंकी संगठन के साथ युद्ध के अंदर घिर चुका है। क्या है ये हमास, जानेंगे आज के सेशन में क्या कन्फ्लिक्ट है इजराइल और हमास के बीच में। असल में इनके बीच का जो कन्फ्लिक्ट है वो इजराइल की उत्पत्ति, जब इजराइल देश बन रहा था उससे भी पहले का इन दोनों के बीच में विवाद है। इजराइल जो कि काफ़ी एक विकसित देश है, इजराइल की खुफिया एजेंसी मोसाद जो कि जानी जाती है दुनिया भर के अंदर अपनी खुफिया कामों के लिए, और इजराइल की जो पॉपुलेशन है यदि उसकी बात करें तो कुल एक करोड़ पॉपुलेशन भी इजराइल की नहीं है, लगभग अट्ठानवे लाख लोग इजराइल के अंदर रहते हैं। ऐसी स्थिति में हमास के द्वारा इजराइल के ऊपर हमला किया जाता है और हमले में 200 के करीब लोगों की मृत्यु अभी तक हो गई है इजराइल के। तो इतनी कम जनसंख्या के अंदर इतने ज़्यादा लोगों की मृत्यु हो जाना इजराइल को काफ़ी ज़्यादा उकसाने वाली ये कार्यवाही है। बदले के अंदर क्या दुनिया जो है वो तीसरे विश्व युद्ध की तरफ बढ़ रही है, इसकी भी आशंका हो सकती है। फिलहाल तस्वीरों के अंदर आप देख रहे हैं किस प्रकार से इजराइल के अंतर से ये तस्वीरें निकल कर आई हैं, जहां जिस प्रकार से एक समय मुंबई में आतंकी हमले हुए थे, मुंबई के अंदर पाकिस्तान से आए हुए आतंकी सड़कों पर घूम घूम कर बेगुनाह लोगों को मौत के घाट उतार रहे थे, उसी प्रकार से इजराइल के अंदर भी हमास आतंकी संगठन के जो लड़ाके हैं वो दिखाई देते हैं। न्यूज़ आप देखते हैं इजराइल पैलेस्टीन कन्फ्लिक्ट। असल में ये पैलेस्टीन क्या है तो आप फ़लस्तीन के नाम से जिस देश को जानते हैं या फिर फ़लस्तीन के नाम से एक देश जो हुआ करता था उसके उसका उसी के अंदर फ़िलिस्तीन के ऊपर फ़िलहाल जो कंट्रोल है वो हमास नाम के संगठन का है। तो इस युद्ध को इजराइल और फ़िलिस्तीन के बीच या फिर इजराइल और हमास के बीच में युद्ध कहा जा सकता है। इजराइल के जो प्राइम मिनिस्टर हैं बेंजामिन नेतन्याहू, वो स्वयं निकल कर आते हैं और कहते हैं सिटीजन्स ऑफ इजराइल के लिए वी आर एट वॉर, कि हम जो है सीधे सीधे अब युद्ध में हैं। ऐसा नहीं है कि ये कोई ऑपरेशन है, बल्कि ये पूरा युद्ध है। नॉट इन एन ऑपरेशन और in our rounds but at war. सीधे सीधे कहते हैं कि ये स्थितियां बिल्कुल युद्ध की तरफ पहुंच चुकी हैं। बात कहाँ की हो रही है तो थोड़ी सी चर्चा करते हैं मैप के माध्यम से और समझने का प्रयास करते हैं थोड़ा सा इजराइल का जो भूगोल इतिहास किस प्रकार से रहा है। वर्ल्ड का आप मैप, मैप देखते हैं, हमारा प्यारा भारत आपको यहाँ स्थित दिखाई देता है। जब आप भारत से पश्चिम की ओर चलते हैं, पश्चिम की ओर भी चलते हुए आप पार करते हैं जो है गल्फ। गल्फ यानी कि गल्फ ऑफ पर्सिया पार करते हुए आप मिडिल ईस्ट में एंट्री करते हुए इजराइल नामक देश पर पहुंचते हैं। अभी पिछले कुछ दिनों में आपके साथ हमने एक सेशन साझा किया था जिसमें बताया गया था जी ट्वेंटी के दौरान भारत ने एक रोड या फिर कहें कि एक प्रोजेक्ट की बात कही थी जिसके अंदर India Middle East Europe economic corridor यानी कि I M E E C की बात की गई थी। अब वो जो है खतरे के अंदर नज़र आता है क्योंकि इजराइल और मिडिल ईस्ट से होते हुए ही यूरोपियन देशों तक वो रास्ता हमें बनाना था। थोड़ा सा और जो है जूम करने के बाद इस मैप को समझते हैं। इस मैप के अंदर आपने इजराइल को देखा कि छोटा सा आपको दिखाई देता है। जब हम इजराइल के मैप को जूम करते हैं तब आपको कुछ इस प्रकार की स्थिति इजराइल देश की दिखाई देती है। इसके अंदर असल में ये पहले जो देश हुआ करता था, इजराइल नाम का कोई देश नहीं हुआ करता था। समय था द्वितीय विश्व युद्ध का, वर्ल्ड वॉर टू का। वर्ल्ड वॉर टू के अंदर जब हिटलर की सेना यहूदियों को चुन चुन कर मार रही थी, तो ऐसी स्थिति में जर्मनी से निकलकर या कहें दुनिया भर से निकलकर जो यहूदी थे वो अपने लिए एक नए ठिकाने की तलाश में निकले। नए ठिकाने की तलाश के अंदर उन्हें जो है ये जगह दिखाई दी, जहाँ पर बड़ी मात्रा में यहूदी आकर इकट्ठे हुए और रहना इस जगह पर इन्होंने शुरू किया। पहले इस देश को जाना जाता था फ़लस्तीन के नाम पर। फिर फ़लस्तीन का आखिर क्या हुआ, तो जब यहूदी यहाँ पर इकट्ठे हुए, काफ़ी बुद्धिमान ये लोग हुआ करते थे, सशक्त ये लोग थे, पैसे वाले लोग हुआ करते थे जर्मनी वगैरह देशों के अंदर। यहाँ आने के बाद इन्होंने फ़लस्तीन नाम के देश को मिटाकर अपने एक अलग देश की घोषणा कर दी। लगभग 1948 में जो इजराइल नाम का देश है वो अस्तित्व में आया और इसके बाद लगातार जो फ़लस्तीनी लोग हैं उनसे इनके कन्फ्लिक्ट चल रहे हैं। इजराइल की लोकेशन के अंदर आप देखते हैं जो आपको ये पार्ट दिखाई देता है, इसको आप जानते हैं वेस्ट बैंक के नाम से। अब वेस्ट बैंक इसको क्यों बोला जाता है, एक नदी इस क्षेत्र से बहती है जिसको आप जानते हैं जॉर्डन रिवर के नाम से। जॉर्डन नदी के जो वेस्ट की तरफ जो क्षेत्र स्थित है, पश्चिम की पश्चिम की तरफ जो क्षेत्र स्थित है, इसी को जानते हैं वेस्ट बैंक के नाम से, जहां पर फिलहाल फ़लस्तीनी लोगों का कब्जा है। और दूसरी जगह है गाजा स्ट्रिप या फिर गाजा पट्टी के नाम से, जो आपको ब्राउन कलर की ये जगह दिखाई देती है इजराइल के लगी हुई ही, ये है गाजा स्ट्रिप। और यहाँ पर भी फिलहाल जो फ़लस्तीनी है इनका कब्जा है। लगातार इजराइल से बदला लेने के लिए, क्योंकि आप इसके आसपास देखें इजराइल के लेबनान है, सीरिया है, जॉर्डन है, सऊदी अरब है, इजिप्ट है, ये सारे के सारे मुस्लिम बहुल देश हैं। और फ़लस्तीन जो है वो भी एक मुस्लिम बहुल देश हुआ करता था। तो फ़लस्तीनी लोगों के समर्थन में ये जो तमाम देश हैं, सीरिया, जॉर्डन, सऊदी अरबिया, चाहे ईरान हो, इराक हो, ये सभी लोग इजराइल के ऊपर हमला कर चुके हैं। और इजराइल अपनी मजबूती के कारण, या कहें कि इजराइल उस समय इतना मजबूत हुआ करता था कि इन सभी देशों को इजराइल युद्ध में हरा चुका है। और अब जो है समय समय पर जो फ़लस्तीनी संगठन है या फिर जो फ़लस्तीनी लोग हैं वो अपने देश को या कहें कि इजराइल के क्षेत्रों पर कब्जा करने के लिए लगातार इस पर हमला करते रहते हैं। ये विवाद लंबे समय तक हो सकता है इसी प्रकार से चलता आए, क्योंकि सऊदी अरब है, सऊदी अरेबिया है, चाहे ईरान है या फिर तुर्की है, ये सभी देश फ़लस्तीन के समर्थन के अंदर आ गए हैं। हालाँकि हमला जो है वो इजराइल के ऊपर फ़लस्तीनियों ने किया है, उसके बावजूद ये तमाम देश फ़लस्तीन के समर्थन में उतर कर आए हैं। इजराइल और फ़लस्तीन के बीच क्यों है विवाद? तो मिडिल ईस्ट के इस इलाके में यह संघर्ष 100 साल से चला आ रहा है। यहाँ वेस्ट बैंक, गाजा पट्टी और गोलन हाइट्स जैसे इलाकों पर विवाद है। गोलन हाइट्स की बात करें तो आपको यहाँ ये जो एरिया है, यहाँ आपको गोलन हाइट्स वाला एरिया दिखाई देता है, जो भी एक, जो कि खुद एक विवादित क्षेत्र है। वेस्ट बैंक, गाजा पट्टी और गोलन हाइट्स जैसे इलाकों पर इनका विवाद है। फ़लस्तीन इन इलाकों समेत पूर्वी येरुशलम पर दावा जताता है। अब यहाँ की जो राजधानी है इजराइल की, उसको आप जानते हैं येरुशलम या फिर जेरूसलम के नाम से जो आपको स्टार लगा हुआ दिखाई दे रहा है, ये यहाँ की राजधानी है। हालाँकि भारत जो इसकी राजधानी मानता है वो मानता है तेल अवीव नाम की एक जगह है उसको। तो येरुशलम को लेकर इनका विवाद चल रहा है। येरुशलम के अंदर असल में येरुशलम का यदि आप इतिहास जानते हैं तो येरुशलम के अंदर तीनों धर्म जो हैं, चाहे मुस्लिम धर्म है, चाहे यहूदी धर्म है जिसको कि आप ज्यूज़ के नाम से जानते हैं, या फिर क्रिश्चियन धर्म है, इन तीनों की ही धार्मिक मान्यता एक ही जगह पर आकर टिकती है, वो है येरुशलम। तीनों धर्मों के लिए येरुशलम एक महत्वपूर्ण धार्मिक स्थल रखता है, स्थान रखता है। और मुस्लिमों की तीसरी सबसे पवित्र जो मस्जिद है, जिसको आप अल अक्सा मस्जिद के नाम से जानते हैं, अल अक्सा मस्जिद भी येरुशलम के अंदर ही स्थित है। इस मस्जिद का भी नाम हमें आगे सुनने को मिलेगा। फ़िलिस्तीन इन इलाकों समेत पूर्वी येरुशलम पर अपना दावा जताता है। क्यों जताता है? क्योंकि यहाँ पर इनकी मस्जिद है। वहीं इजराइल येरुशलम से अपना दावा छोड़ने को राजी बिल्कुल नहीं है। गाजा पट्टी इजराइल और मिस्र के बीच में है, आपने इसकी लोकेशन देख ली है। यहाँ फिलहाल हमास का कब्जा है। हम ये इजराइल विरोधी समूह है। सितंबर 2005 में इजराइल ने गाजा पट्टी से अपनी सेना वापस बुला ली थी। 2007 में इजराइल ने इस इलाके पर कई प्रतिबंध लगा दिए। फ़लस्तीन का कहना है कि वेस्ट बैंक और गाजा पट्टी में स्वतंत्र फ़लस्तीन राष्ट्र की स्थापना हो। अब ये हमास जो है वो कैसे बना था? असल में इजराइल की, इजराइल खुद की, इजराइल की ही एक गलती के कारण इस हमास का गठन हुआ था। जानते हैं कैसे हुआ था ये? 1948 में इजराइल के जन्म के बाद भी फ़िलिस्तीन से उसका संघर्ष हर स्तर पर जारी रहा। इजराइल को जब लगा कि डिप्लोमेटिक लेवल पर वो फ़िलिस्तीन के सामने कमज़ोर पड़ रहा है, यानी कि डिप्लोमेटिक लेवल पर ये कमज़ोर पड़ रहा था, तो जो है 1970 के दशक में उसने फ़िलिस्तीन के एक कट्टरपंथी संगठन को, एक कट्टरपंथी संगठन हुआ करता था, उसको उकसाया। किसके विरुद्ध उकसाया? तो जो इजराइल या कहे फ़िलिस्तीन जो हुआ करता था उसके अंदर हुआ करते थे कुछ उदारवादी नेता। उदारवादी नेता हुआ करते थे जिसको जानते थे फ़लस्तीन लिबरेशन ऑर्गेनाइजेशन PLO नाम का एक संगठन था। ये कुछ इस प्रकार के लोग थे जो अपनी मांग पूरी दुनिया के सामने शांतिपूर्ण तरीके से रखते थे। इन्हीं को लिबरल लोग बोला जाता था। इजराइल ने स्वयं कुछ युवाओं को या कहें कि कुछ कट्टरपंथी संगठन को पीएलओ यानी कि पैलेस्टीन लिबरेशन ऑर्गेनाइजेशन के खिलाफ भड़काया और इनके खिलाफ झंडा खड़ा करने के लिए इनको उकसा दिया। अब अपने ही देश के अंदर ये जो कट्टरपंथी संगठन हुआ करते थे पीएलओ के खिलाफ झंडा लेकर खड़े हुए। पीएलओ जो है वो धीरे धीरे समाप्त हो जाता है। इसके समाप्त होने के बाद जो कट्टरपंथी संगठन हुआ करता था वो सत्ता अपने हाथ में ले लेता है और इसी को आप जानते हैं हमास के नाम से, जो कि आज फिलहाल इजराइल को परेशान करता हुआ नजर आता है। कुल मिलाकर ये जो हमास है ये असल में एक जिन्न है जो कि अलादीन के चिराग से निकला है। इस चिराग को घिसा खुद इजराइल ने था और अब ये जिन जो है खुद इजराइल को परेशान कर रहा है। हमास में करीब सत्ताईस हज़ार लोग हैं, काफ़ी बड़ा ये संगठन है, पूरी ऑर्गेनाइज ऑर्गेनाइज तरीके से काम करता है। इनके जो लीडर्स हैं चुने जाते हैं, समय समय पर बदले जाते हैं, पूरी तरह से एक मिलिट्री ऑर्गेनाइजेशन की तरह ही इसके द्वारा काम किया जाता है। और जो वजह मानी गई है या फिर कहें कि हमास की तरफ से जो वजह बताई गई है कि क्यों ये हमला हमने किया है, तो कारण है कि जो अल अक्सा मस्जिद हुआ करती थी, जो कि एक विवादित जगह है, उस पर इजराइल के द्वारा किसी समय हमले किए गए थे और उसी के विरोध में बताया गया है कि आपने किसी समय पर अल अक्सा पर हमले किए थे, इसी के चलते हम बदला लेने के लिए इजराइल के अंदर घुसकर ये कार्यवाही कर रहे हैं। हमास कमांडर सेज, हमास के कमांडर कहते हैं, attacks are in defence of Al Aqsa. Al Aqsa के बचाव में हमने ये हमले किए हैं। क्लेम्स 5000 मिसाइल्स फायर्ड, इनके द्वारा कहा गया है कि 5000 मिसाइल हमारे द्वारा दागी गई हैं, जिससे भारी मात्रा में इजराइल को नुकसान हुआ है। अल अक्सा मस्जिद आप समझ चुके हैं कहाँ है, जेरूसलम पर ये स्थित है। मैप को यदि एक बार फिर से आप ध्यान से देखें तो येरुशलम नाम की जो जगह ये आपको दिखाई देती है, इसके एक तीन तीन चौथाई भाग के ऊपर लगभग इजराइल का कब्जा है और बाकी बचे हुए एक चौथाई भाग के ऊपर फ़लस्तीन का कब्जा है। और ये चाहते हैं कि बाकी बचा हुआ जो हिस्सा है उसके ऊपर भी फ़लस्तीन का कब्जा हो जाए। क्या पहले ऐसा कभी हुआ है इन दोनों के बीच में कन्फ्लिक्ट? तो असल में कन्फ्लिक्ट जो है इनके बीच में चलते रहते हैं, काफ़ी लंबे समय से ये कन्फ्लिक्ट चलते हैं। आप न्यूज़ देखते हैं ये 9 मई 2023 की, Israel Israeli strikes on Gaza kill top militants and ten civilians. आतंकियों को मारने के लिए कई बार इजराइल के द्वारा इस प्रकार की गतिविधियां की जाती हैं। Gaza Israel exchange of fire as Israel forces complete. तमाम ये 5 जुलाई 2023 की आपने खबर पढ़ी। आतंकी संगठन जो है इजराइल को नुकसान पहुंचाता है, बदले में इजराइल भी अपनी कार्यवाही करता है, ऑपरेशन करता है और बड़ी मात्रा में आतंकियों को मारने का दावा किया जाता है। अब हमास ने शनिवार सुबह करीब साढ़े छः बजे के करीब इजराइल की राजधानी तेल अवीव समेत सात शहर में पाँच हज़ार रॉकेट दागे। हालांकि इजराइल की सेना का कहना है कि गाजा पट्टी से बाईस सौ रॉकेट फायर किए गए। अल जजीरा की रिपोर्ट के मुताबिक ये रॉकेट रिहायशी इमारतों पर गिरे। हमास की तरफ से हुए रॉकेट हमले में बाईस लोगों की मौत हो गई और पाँच सौ पैंतालीस घायल हुए और घायलों में से लगातार मृत्यु प्राप्त, मृत्यु को प्राप्त होने वाले लोगों की संख्या बढ़ती जा रही है और अब ये संख्या 200 के पार तक पहुँच चुकी है। कुछ इस प्रकार के दृश्य आपको देखने को मिलेंगे इजराइल की सड़कों पर या कहें सोशल मीडिया के ऊपर। बड़ी मात्रा में जो नुकसान है वो पहुँचाया गया है इमारतों के अंदर या कहें कि छतों के ऊपर चढ़े हुए आपको ये सारे के सारे जो आतंकी लोग हैं फ़लस्तीन के या कहें कि हमास के, वो आपको दिखाई देंगे। गाजा से इजराइल में घुसने के बाद फ़लस्तीनी आतंकी समूह सड़क पर इनको सड़क पर जो भी दिखा उसे मौत के घाट उतारता जा रहा है। साथ ही नागरिकों पर फायरिंग भी हो रही है। साफ है कि हमास के आतंकी सिर्फ इजराइल की सेना को ही निशाना नहीं बना रहे हैं। कुछ लोग इसे साल 2008 में मुंबई में हुए आतंकवादी हमले की तरह करार दे रहे हैं। अब ये इजराइल के अंदर घुसे कैसे, इसके लिए भी बताया जाता है कि काफ़ी तकनीक का प्रयोग जो है इनके द्वारा किया गया है। बताया जाता है कि पैराग्लाइडिंग के जरिए ये आतंकी जो हैं ये घुसते हैं सीधे इजराइल के अंदर और फिर इसके उसके बाद बुलडोजर वगैरह लाने के बाद इनके द्वारा और ज़्यादा घुसपैठ कर दी जाती है। यहाँ तस्वीरों के अंदर आप देखते हैं कि जो टैंकर है ये इजरायली टैंकर है जिसको कि गाजा पट्टी वाला जो बॉर्डर है इजराइल का उसके ऊपर इजराइल के द्वारा तैनात किया गया था। इसके ऊपर चढ़ने के बाद इनको नष्ट किया जा रहा है। इजराइल के जो तमाम शहर हैं वो आपको धुआं धुआं होते हुए दिखाई दे रहे हैं। भारी मात्रा में नुकसान हुआ है और आपको टॉप ट्रेंडिंग में दिखाई देता है इजराइल और गाजा। ये असल में कन्फ्लिक्ट काफ़ी लंबा होने वाला है। इजराइल की तरफ से ट्वीट करके जानकारी दी जाती है, वी आर एट वॉर, हम युद्ध में हैं, we will protect our citizens, कि हम अपने लोगों को हर कीमत पर बचाएंगे, we will not give it to terror, कि आतंकवाद को हम ये सब बिल्कुल नहीं देंगे। सड़कों पर लड़ाके घूमते हुए दिखाई देते हैं। जिस प्रकार से मुंबई हमले हुए थे उसी प्रकार से मुंबई हमलों की सीधे सीधे यादें ताज़ा हो जाती हैं। इतना ही नहीं बल्कि इजराइल जहाँ की पॉपुलेशन सिर्फ अट्ठानवे लाख है और वहाँ पर कोई व्यक्ति शायद ही ऐसा होगा जो कि अपनी आर्मी के अंदर सर्व नहीं कर चुका हो, क्योंकि इतनी कम पॉपुलेशन के अंदर हर किसी व्यक्ति को अपने देश की आर्मी में सर्व करना होता है। इसीलिए जो फीमेल इजराइल आर्मी सोल्जर हैं वो भी काम करती हैं और इनके द्वारा जो फ़लस्तीनी आतंकी हैं इनके द्वारा वुमेन सोल्जर्स को किडनैप करके अपने देश में ले जाया जा रहा है और इनके देश के अंदर भी घुमाया जा रहा है, जिससे कि एक डर का माहौल बन सके। आप देखते हैं बुलडोजर लाने के बाद जो सीमा रेखा तय की गई है, फेंसिंग लगाई गई है, उस फेंसिंग को भी तोड़कर लोगों के द्वारा अंदर घुसा जा रहा है। नायर गिलन जो कि भारत के अंदर इजराइल के दूत हैं, उनके द्वारा भी भारत को जानकारी दी जाती है। Israel is under a combined attack from Gaza during the Jewish holiday, कि गाजा के अटैक के अंदर हम हम चल रहे हैं, इस प्रकार से इनके द्वारा जानकारी दी जाती है और किस प्रकार से किन किन क्षेत्रों पर हमला हुआ है या फिर किन किन क्षेत्रों को सुरक्षित करने की आवश्यकता है, ये पूरा मैप इजराइल डिफेंस फोर्सेज के द्वारा जारी किया जाता है। बदले में इजराइल जो है क्या कार्यवाही करेगा या फिर क्या कार्यवाही कर रहा है, तो इजराइल के द्वारा operation sword of iron, swords of iron के नाम से एक ऑपरेशन चलाया गया है बड़े स्केल पर। इजराइल के जो लड़ाकू विमान हैं वो गाजा पट्टी के ऊपर जब जा रहे हैं और वहां पर बम गोले बरसाने शुरू करी हैं, जिससे बताया जाता है कि जो हमास है उसके भी लगभग 200 आतंकियों की मौत इनके हमले में अब तक हो चुकी है। भारत के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी, असल में भारत के जो विदेश मंत्री हैं डॉक्टर एस जयशंकर, उनसे पहले ही भारत के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी का भी ट्वीट आ जाता है। Deeply shocked by the news of terrorist attack in Israel, our thoughts and prayers are with the innocent victims and their families. We stand in solidarity with Israel at this different hour. सीधे सीधे कहा जाता है कि इस मुश्किल की घड़ी में भारत पूरी तरह से इजराइल के साथ खड़ा हुआ है। भारत और इजराइल के रिलेशंस की अगर हम बात करें तो 2017 के बाद से काफ़ी बेहतरीन रिलेशंस हैं। एशिया के अंदर इजराइल और इजराइल जो है इंडिया का second largest trading partner partner है। इतना ही नहीं, आई टू you to नाम का जो एक संगठन है जिसके अंदर इंडिया, इजराइल, यूएसए और यूएई नाम के जो देश हैं वो शामिल हैं आई टी यू टू संगठन में। और काफ़ी ज़्यादा बड़े, चाहे डिफेंस सेक्टर हो या फिर अन्य सेक्टर हो, खेती हो, एग्रीकल्चर वगैरह, सारे के सारे क्षेत्रों के अंदर बड़ी मात्रा में इजराइल और इंडिया व्यापार करते हैं। ऋषि सुनक हो चाहे इमैनुअल मैक्रोन हो, इस घटना की निंदा की है। कुल मिलाकर जो फ़लस्तीनी आतंकी हैं उसकी तरफ से जो हमले किए गए हैं इसकी निंदा ग्लोबल लीडर्स के द्वारा की जा रही है। इसी बीच जो तुर्की के राष्ट्रपति हैं वो जो हैं सीधे सीधे इजराइल को इस हमले का जिम्मेदार करार दे देते हैं। इजराइल के ऊपर हालांकि हमला किया गया है हमास के द्वारा, लेकिन उल्टा इजराइल को जिम्मेदार तुर्की के द्वारा ठहराया गया है। इनके द्वारा कहा गया है कि पहले जो आपने अल अक्सा मस्जिद पर हमले किए थे उसके बदले में ये हमला किया गया है कि गलती जो है वो इजराइल की थी। ये सामने आ जाते हैं और फ़लस्तीन का समर्थन करते हैं। इसी के चलते global condemnation of Hamas terrorist, एक तरफ दुनिया जो है वो हमास का जो आतंकी ये हमला है इसके विरोध में है, चाहे यूएस है, यूके है, यूएन है, France, Spain, India, Norway, Japan, Austria, European Union, Australia, Romania, Greece, check Republic, Poland, Slovak Republic, Germany, Hungary, Croatia, पोर्तु पुर्तगाल, लातविया, डेनमार्क, आयरलैंड, ये सारे के सारे देश निंदा कर रहे हैं। और दूसरी तरफ कुछ देश ऐसे भी हैं जो इजराइल के विरोध में आ चुके हैं। अमेरिका की तरफ से जो बयान आया है वो ये है कि हम क्लोजली मॉनिटर कर रहे हैं इस हमले को, या फिर कहें कि हम नज़र बनाए हुए हैं। इसी बीच खबर आती है भारत की तरफ से, भारत ने भी अपने जो स्टूडेंट्स हैं या फिर अन्य जो नागरिक रह रहे हैं इजराइल के अंदर, उनको सतर्कता बरतने के लिए एडवाइजरी एक जारी कर दी है। अपने नागरिकों के लिए बताया गया है कि उन क्षेत्रों के अंदर ना जाएं या फिर बिना काम के बिल्कुल बाहर ना निकलें और जो दिशा निर्देश दिए जा रहे हैं उनका पालन किया जाए। प्राइम मिनिस्टर ऑफ इजराइल सीधे सीधे अपने देश के जो तमाम मिलिट्री ऑफिशियल्स हैं उनके साथ रणनीतिक मुद्दों पर चर्चा लगातार कर रहे हैं। आने वाले हमलों की तैयारियां की जा रही हैं। आप तस्वीर के अंदर देख रहे हैं, ये असल में एक वीडियो है। इसके अंदर इजरायली डिफेंस फोर्सेस के मेजर जनरल हैं, ये सीधे सीधे कहते हैं कि Hamas has open the gates of hell, कि हमास ने अपने लिए सीधे सीधे नर्क के द्वार जो हैं वो खोल लिए हैं।
और इनको किसी कीमत पर बख्शा नहीं जाएगा। यहाँ तक कि यूनाइटेड नेशंस जो है वो, उसका क्या कहना है इस मामले में, तो यूनाइटेड नेशंस भी हमास के द्वारा किए गए इस हमले को गलत मानता है और सीधे-सीधे इजराइल की तरफदारी करता हुआ या फिर पक्ष लेता हुआ पाया जाता है। इसी बात आप देखते हैं सऊदी अरेबिया। सऊदी अरेबिया एक महत्वपूर्ण पार्टनर था भारत का I M triple E C नाम का जो हमारा एक प्रोजेक्ट है उसके अंदर। अब ये I M triple E C project जो है वो खतरे के अंदर आता दिखाई देता है, क्योंकि सऊदी अरबिया जो है पूरी तरह से हमास या फिर कहें फ़लस्तीन के समर्थन में उतरने को तैयार है। ये जो है फ़लस्तीन का समर्थन करेंगे और इनके द्वारा सोशल मीडिया के ऊपर जानकारी भी दी गई है। इतना ही नहीं, जो ईरान नाम का देश है, ईरान भी पूरी तरह से इजराइल को इस हमले के लिए जिम्मेदार ठहराता है, इजराइल को जिम्मेदार ठहराया गया है और जो फ़लस्तीन है या फिर कहें कि हमास है, उनकी तरफ से, उनके पक्ष में इनके द्वारा लगातार स्टेटमेंट दिए जा रहे हैं। इसके बाद जो एक ताज़ा अपडेट आई है, हालांकि ये अनऑफिशियल अपडेट है, कहा जा रहा है इजराइल के ऊपर एक और देश है जिसको आप जानते हैं लेबनान के नाम से। जिस प्रकार से इजराइल के नीचे और इजराइल के वेस्ट में या कहें कि इजराइल के ईस्ट में जो वेस्ट बैंक नाम की जगह है और गाजा स्ट्रिप है, इन दोनों के अंदर फ़लस्तीन नाम का जो संगठन है वो काम करता है और इजराइल के उत्तर के अंदर एक देश है लेबनान। लेबनान के अंदर एक आतंकी संगठन है जिसको आप जानते हैं हिजबुल्लाह के नाम से। हिजबुल्लाह ने धमकी दी है कि यदि इजराइल के द्वारा गाजा स्ट्रिप के ऊपर यानी कि अपने दक्षिण में कोई कार्यवाही की जाती है तो ऊपर से हिजबुल्लाह नाम का संगठन जो है वो इजराइल के ऊपर हमला कर देगा। उम्मीद है साथियों पूरा सेशन आपको अच्छी तरह से समझ में आया हो, पसंद आया हो। वीडियो को लाइक करना, अपने साथियों के साथ शेयर करना बिल्कुल ना भूलें। आपकी क्या राय है कमेंट के माध्यम से ज़रूर रखिए। मिलेंगे अगले सेशन में, तब तक के लिए आप सभी लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद।